सभी बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। प्यारे बच्चों, कल के वीडियो में हम जो उत्तर प्रदेश शासन द्वारा UP Board के परीक्षार्थियों के लिए जो गाइडलाइन जारी हुआ है उसका वीडियो बनाए, तो उसमें अगस्त मास तक की पूरी जानकारी हम आपको दिए हैं। इस वीडियो में सितंबर से लेकर के फरवरी महीने तक सरकार ने क्या गाइडलाइन जारी किया है, किस महीने में कौन-कौन से कार्य होंगे, कौन-कौन सी प्रतियोगिताएं होंगी, कौन-कौन सी परीक्षाएँ होंगी या कितना चैप्टर पूरा कराना है, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूँ। इस वीडियो को कृपया अंत तक देखेंगे तभी आपको पूरी जानकारी हो पाएगी। विशेष करके कक्षा 10 और 12वीं के बच्चे तो कतई इसको इग्नोर न करें, यह वीडियो को अवश्य अंत तक देखें क्योंकि आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसको आप समझें। तो आइए अब हम फिर आपको क्रमबद्ध तरीके से बताते हैं कि सितंबर महीने में सरकार का क्या गाइडलाइन है। ये पहला जो बिंदु है, गत मास के लिए निर्धारित कार्य की प्रगति की ऑनलाइन समीक्षा की जाएगी। मतलब पिछले महीने में जो पढ़ाया गया है उसका जो है कि ऑनलाइन समीक्षा किया जाएगा। इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार दिनांक 1 से 15 सितंबर तक हिंदी पखवाड़े के <clears throat> अवसर पर ऑनलाइन क्लासेस या व्हाट्सएप के माध्यम से संगोष्ठी एवं संपूर्णानंद वाद विवाद एवं महायशी महादेवी वर्मा वाद विवाद प्रतियोगिता एवं निबंध लेखन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। कहने का तात्पर्य है कि जो हिंदी पखवाड़ा होता है पहली से 15 सितंबर के बीच में, उसमें संपूर्णानंद के जीवन पर आधारित और महादेवी वर्मा के जीवन पर आधारित वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन और निबंध लेखन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, आइए तीसरा बिंदु देखते हैं। समस्त पाठ्यक्रम के अनुपातिक मासिक शैक्षिक पाठ्यक्रम स्वयं प्रभा चैनल एवं दूरदर्शन उत्तर प्रदेश के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षण पूरा किया जाए। जो चौथा बिंदु है, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार 5 सितंबर के दिन शिक्षक दिवस के अवसर पर ऑनलाइन क्लासेस व्हाट्सएप के माध्यम से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के जीवन चरित्र पर चर्चा, मतलब ये कि 5 सितंबर के दिन ऑनलाइन चर्चा किया जाएगा, आ, मतलब ऑनलाइन एक तरह से क्लास चला करके चर्चा किया जाएगा उनके जीवन चरित्र पर। पांचवा जो बिंदु है वह सामाजिक दूरी का पालन करते हुए प्रतिदिन एक निर्धारित संख्या में छात्र छात्राओं को विद्यालय में बुला करके कक्षा 8 में अध्ययनरत अर्ह छात्र छात्राओं को राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति छात्रवृत्ति योजना परीक्षा एवं कक्षा दस में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को राष्ट्रीय प्रतिभा की खोज परीक्षा के लिए आवेदन पत्र भरवाना। मतलब ये कि एक निश्चित संख्या में बच्चों को बुलाना है, जो आठ के बच्चे हैं वह राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा एक होती है। आपको हो सकता है जानकारी हो, नहीं हो तो ये जान लीजिए कि यह परीक्षा होती है। और उसका से कक्षा दस में जो छात्र हैं उनके लिए राष्ट्रीय प्रतिभा की खोज की परीक्षा होती है, उसके लिए छात्रवृत्ति अलग से मिलता है। जो आपको उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा छात्रवृत्ति मिलता है, इसके अलावा वो छात्रवृत्ति मिलता है दोनों परीक्षाओं में, तो वह परीक्षा होना है। इसके बाद जो छठवां बिंदु है, छात्रों के गृह कार्य की ऑनलाइन या ऑफलाइन माध्यम से जांच किया जाए, मतलब निर्देश मिला हुआ है। और जिन विद्यार्थियों के पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है वे विद्यालय में रखे ड्रॉप बॉक्स में उत्तर डाल सकते हैं। मतलब जिनके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है वे मतलब ऑनलाइन अगर नहीं दिखा सकते हैं तो अपने उत्तर को विद्यालय में जो ड्रॉप बॉक्स रखा जाएगा उसमें उसका उत्तर डालेंगे। सातवां जो पॉइंट है वह यह है कि कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार स्वयं प्रभा चैनल एवं दूरदर्शन उत्तर प्रदेश के माध्यम से सभी विद्यालयों के मासिक पाठ्यक्रम को पूरा कराया जाना। मतलब सितंबर महीने का जो टॉपिक जो पढ़ाना है उसको पूरा कराना ही कराना है, ये शासन की गाइडलाइन है। अब आइए आठवां बिंदु देखते हैं। आठवां बिंदु है कि सामाजिक दूरी का पालन करते हुए ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से इंस्पायर अवार्ड योजना अंतर्गत जनपद में चयनित छात्रों को राज्य स्तरीय प्रतियोगिता हेतु तैयारी व प्रतिभाग कराना। क्योंकि इंस्पायर अवार्ड के बारे में आप जानते होंगे, इंस्पायर अवार्ड जो भरा जाता है तो उसका भी परीक्षा जो मतलब होना है, जो इसमें चयनित छात्र हैं वो उसकी तैयारी करवाने का एक सरकारी गाइडलाइन जारी हुआ है। फिर नौवां जो पॉइंट है वह यह है कि कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार 24 सितंबर को पंडित दीनदयाल जयंती के अवसर पर उनकी जीवन गाथा और विचारों पर आधारित कार्यक्रमों का ऑनलाइन आयोजन किया जाएगा। मतलब 24 सितंबर को पंडित दीन दीनदयाल उपाध्याय के जयंती पर ये जो है कि कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए जो शासन द्वारा जो जारी दिशा निर्देश है उसका पालन करते हुए उनके विचारों पर कार्यक्रम किया जाएगा। फिर दसवां जो है कि ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से माह के अंतिम सप्ताह में मासिक परीक्षा का आयोजन। जैसा कि इसके पहले आप जान चुके हैं कि हर महीने के अंतिम सप्ताह में मंथली टेस्ट होगा। अब आइए देखते हैं कि अक्टूबर महीने में ये क्या गाइडलाइन जारी हुआ है गवर्नमेंट का। देखिए यहाँ पहला बिंदु है, समस्त पाठ्यक्रम का अनुपातिक मासिक शैक्षिक पाठ्यक्रम स्वयं प्रभा चैनल एवं दूरदर्शन उत्तर प्रदेश के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षण पूरा किया जाए। ये तो चैनल द्वारा पूरा किया जाएगा। दूसरा बिंदु है कि दो अक्टूबर यानी गांधी जयंती के अवसर पर स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन एवं छात्र छात्राओं को स्वच्छता हेतु प्रेरित करना, निबंध या पोस्टर आदि प्रतियोगिता का ऑनलाइन आयोजन। मतलब ऐसा कोई व्यवस्था किया जाएगा कि ऑनलाइन आयोजन किया जाएगा जिसे निबंध में आप प्रतिभाग कर सकें या पोस्टर में प्रतिभाग कर सकें, पोस्टर प्रतियोगिता में, और स्वच्छता पर विशेष रूप से प्रेरित करना है। तीसरा जो बिंदु है इसमें कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार सामाजिक दूरी का पालन करते हुए विज्ञान प्रदर्शनी की जनपद स्तरीय प्रतियोगिता में विद्यालय टीम का प्रतिभाग सुनिश्चित कराना। मतलब जो विज्ञान प्रदर्शनी होना है उसमें विद्यालय को यह निर्देश किया गया है कि मतलब उसमें प्रतिभाग कराएँ सामाजिक दूरी का पालन करते हुए। फिर आपका जो ये पांचवा बिंदु है वह ये है, नहीं चौथा बिंदु, चौथा देखिए, चौथा बिंदु है कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन जारी दिशा निर्देशों के अनुसार ऑनलाइन माध्यम से जनपद स्तरीय वाद विवाद प्रतियोगिता हेतु छात्रों का चयन एवं, एवं उनकी तैयारी करवाना। जो वाद विवाद प्रतियोगिता जो होता है जनपद स्तर पे, उसके लिए भी चयन करना और तैयारी करवाने का निर्देश इस अक्टूबर महीने में है। पांचवा बिंदु है कि कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार ऑनलाइन क्लासेस व्हाट्सएप के माध्यम से 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर शिक्षकों या कर्मचारियों या छात्र छात्राओं को राष्ट्रीय एकता शपथ दिलाना तथा सरदार पटेल के दूरदर्शिता पूर्ण अनुकरणीय कार्यों पर चर्चा हेतु विभिन्न प्रकार के ऑनलाइन कार्यक्रमों का आयोजन करना। कहने मतलब यह है कि 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो जयंती है उस पर एक राष्ट्रीय एकता शपथ का कार्यक्रम रखा गया है, उसमें सभी लोगों को प्रतिभाग करना है सामाजिक दूरी का पालन करते हुए और सरकारी दिशा निर्देशों के अनुसार। फिर आपका जो छठवां बिंदु है, ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से माह के अंतिम सप्ताह में मासिक परीक्षा का आयोजन। मतलब यह कि इस महीने के लास्ट में फिर एक टेस्ट होना है। इसके बाद अब आइए देखते हैं नवंबर महीने में शासन द्वारा क्या गाइडलाइन जारी किया गया है। इसमें जो पहला बिंदु है, समस्त पाठ्यक्रम के अनुपातिक मासिक शैक्षिक पाठ्यक्रम स्वयं प्रभा चैनल एवं दूरदर्शन उत्तर प्रदेश के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षण पूरे किया जाए, पूर्ण किया जाए। फिर दूसरा बिंदु है कि ऑनलाइन क्लासेस व्हाट्सएप के माध्यम से 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के अवसर पर समाज की भलाई के लिए साक्षरता एवं शिक्षा के महत्व पर सेमिनार, निबंध लेखन, स्लोगन राइटिंग, भाषण प्रतियोगिता का ऑनलाइन आयोजन। मतलब 11 नवंबर को एक सेमिनार का आयोजन किया जाएगा, इसमें निबंध लेखन, स्लोगन राइटिंग, भाषण वगैरह प्रतियोगिता का ऑनलाइन आयोजन किया जाएगा। जो तीसरा पॉइंट है वो कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार 14 नवंबर को बाल दिवस के अवसर पर एक सुव्यवस्थित और संपन्न राष्ट्र के निर्माण के लिए नागरिकों को बच्चों के अधिकारों पर जागरूक करने हेतु ऑनलाइन कार्यक्रम, यानी ऑनलाइन कार्यक्रम इसमें भी किया जाएगा, यानी ऑनलाइन कार्यक्रम के अनुसार चौदह नवंबर को बाल दिवस मनाया जाएगा। शॉर्ट में जानिए। ऑनलाइन क्लासेस या व्हाट्सएप के माध्यम से राष्ट्रीय प्रतिभा की खोज परीक्षा, राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित परीक्षा हेतु छात्रों के मार्गदर्शन हेतु विशेष प्रशिक्षण की व्यवस्था, मतलब ऑनलाइन माध्यम से उस परीक्षा से संबंधित आपको विशेष प्रशिक्षण दिलाने की व्यवस्था करने का निर्देश दिया गया है। पाँचवां जो पॉइंट है, ऑनलाइन क्लासेस व्हाट्सएप के माध्यम से विद्यालय पत्रिका के प्रकाशन हेतु छात्रों को, छात्रों एवं अध्यापकों को अवगत कराना तथा लेख, कविता एवं अन्य सामग्री का आमंत्रण, मतलब आपके विद्यालय से जो पत्रिका निकलती है उस पत्रिका के लिए जो भी आपको लेख या जो कविता लेखन जो भी आपको करना है उसका आमंत्रण भी ऑनलाइन ही करवाया जाएगा, यानी ऑनलाइन मंगवाया जाएगा। जो आपका छठवां बिंदु है, ऑनलाइन क्लासेस व्हाट्सएप के माध्यम से विद्यालय पत्रिका का प्रकाशन, माने विद्यालय पत्रिका का प्रकाशन होगा तो अभी ऑनलाइन क्लासेस या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से भेजा जाएगा। फिर सातवां जो बिंदु है, ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से माह के अंतिम सप्ताह में अर्धवार्षिक परीक्षा का आयोजन, मतलब नवंबर महीने में आपका अर्धवार्षिक परीक्षा होगा। अब चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, ये दोनों का ऑप्शन है। ऑफलाइन इसलिए कहा जा रहा है कि हो सकता है कहीं अगर सब कुछ स्थिति सही रहे तो विद्यालय खोला जाएगा, तो उस दौरान तो ऑफलाइन परीक्षा होगा, अगर नहीं खोला जाएगा तो ऑनलाइन होगा, इसलिए दोनों का ऑप्शन यहाँ दे रहा है। ठीक है, अब इसका से आइए देखिए दिसंबर महीने में क्या क्या करना है। दिसंबर महीने का जो शासन द्वारा गाइडलाइन जारी है, समस्त पाठ्यक्रम के अनुपातिक मासिक शैक्षिक पाठ्यक्रम स्वयं प्रभा चैनल एवं दूरदर्शन उत्तर प्रदेश के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षण पूर्ण किया जाए। मतलब इस चैनल के द्वारा और दूरदर्शन द्वारा ये सारा जो दिसंबर में जो कोर्स है उसको कंप्लीट करवाना है। जो दूसरा पॉइंट है, ऑनलाइन क्लासेस या व्हाट्सएप के माध्यम से दिनांक एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस के अवसर पर छात्र छात्राओं को एड्स की बीमारी एवं से बचाव के संबंधित ऑनलाइन कार्यक्रम का आयोजन किया जाए। मतलब एड्स दिवस के अवसर पर ऑनलाइन कार्यक्रम का आयोजन कराने का निर्देश दिया गया है। जो तीसरा बिंदु है, सामाजिक दूरी का पालन करते हुए प्रतिदिन एक निर्धारित संख्या में छात्र छात्राओं को विद्यालय में बुलाकर कक्षा आठ के छात्र छात्राओं से एकीकृत छात्रवृत्ति हे परीक्षा हेतु आवेदन पत्र भरवाना। मतलब जो एकीकृत छात्रवृत्ति जो परीक्षा होता है उसके लिए आवेदन पत्र भरवाने की बात कही जा रही है कक्षा आठ के छात्रों के लिए। ठीक है, इसी महीने में यानी दिसंबर महीने में। चौथा बिंदु है, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार सामाजिक दूरी का पालन करते हुए विज्ञान कांग्रेस का आयोजन, मतलब विज्ञान कांग्रेस का आयोजन भी इसी महीने में किया जाना है। और जो पांचवा और अंतिम बिंदु है, ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लास के माध्यम से माह के अंतिम सप्ताह में मासिक परीक्षा का आयोजन।
अब आइए चलते हैं हम लोग जनवरी महीने में क्या क्या होना है। तो जनवरी महीने में जो सरकारी गाइडलाइन है वह ये है कि पहला बिंदु है कि समस्त पाठ्यक्रम के आनुपातिक मासिक शैक्षिक पाठ्यक्रम स्वयं प्रभा चैनल एवं दूरदर्शन उत्तर प्रदेश के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षण पूर्ण किया जाए। मतलब जनवरी महीने का जो कोर्स है वो स्वयं प्रभा चैनल द्वारा और, और दूरदर्शन द्वारा कंप्लीट कराया जाएगा और उसको सभी लोगों को नोट करना है। फिर उसके बाद से दूसरा है ऑनलाइन क्लासेस व्हाट्सएप के माध्यम से अध्यापक अभिभावक संघ की बैठक का आयोजन। मतलब जनवरी में अध्यापक अभिभावक संघ का बैठक बैठक का आयोजन किया जाना है। फिर आपका तीसरा बिंदु है कि सामाजिक दूरी का पालन करते हुए ग्यारह से सत्रह जनवरी राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन। मतलब राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन ग्यारह सत्रह जनवरी बीच में किया जाएगा, वो भी सामाजिक दूरी का पालन करते हुए इसका आयोजन किया जाएगा। जो आपका ये चौथा बिंदु है, चौथा बिंदु यह है कि कक्षा दस एवं बारह के छात्र छात्राओं के परिषदीय परीक्षा पाठ्यक्रम की पूर्ति एवं परीक्षा पूर्व प्रगति की समीक्षा। मतलब इसमें परीक्षा पूर्व प्रगति की समीक्षा किया जाएगा दसवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं का। पांचवा जो आपका बिंदु है वो ये है कि ऑनलाइन क्लासेस या व्हाट्सएप के माध्यम से प्रतिभाशाली एवं कमज़ोर छात्र छात्राओं की उपचारात्मक शिक्षण की समीक्षा किया जाए। मतलब ये प्रतिभाशाली जो छात्र हैं या कमज़ोर छात्र हैं उनको एक उपचारात्मक प्रशिक्षण दिया जाए, ऐसा निर्देश है। छठवां जो बिंदु है, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर राज्य की समृद्धि, सांस्कृतिक विरासत, साहित्य एवं कला के रूपों की प्रस्तुति एवं संवर्धन हेतु विभिन्न कार्यक्रमों का ऑनलाइन आयोजन। मतलब यह है कि 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर एक आयोजन किया जाएगा ऑनलाइन, इसमें लोगों को प्रतिभाग करना है। फिर उसके बाद से जो सातवां बिंदु है, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार 25 जनवरी को मतदाता दिवस के अवसर पर देश की राजनीतिक प्रक्रियाओं में लोगों की अधिकतम भागीदार सुनिश्चित करने हेतु लोगों को मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए ऑनलाइन कार्यक्रमों का आयोजन। चूँकि 25 जनवरी को ये मतदाता जागरूकता दिवस जो मनाया जाता है तो पहले ऑफलाइन मनाया जाता था, लेकिन अब की गवर्नमेंट का निर्देश इसको ऑनलाइन संपन्न कराया जाए। अब आइए देखते हैं कि फरवरी महीने में क्या-क्या गवर्नमेंट का दिशा निर्देश जारी है। तो इसमें अभी जनवरी में दो पॉइंट अभी बचा हुआ है। आठवां बिंदु है कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर संस्था के अध्यक्ष द्वारा ध्वजारोहण एवं कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार देशभक्ति की भावना प्रेरित करने और देश की समृद्धि विविधता को प्रोत्साहित करने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों का ऑनलाइन आयोजन।
मतलब एक लाइन में समझिए कि 26 जनवरी का आयोजन भी ऑनलाइन रूप से ही किया जाएगा। फिर जो है कि आपका जो नवा पॉइंट है, इसमें वही है कि इस महीने के अंतिम सप्ताह में आपकी मासिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। अब फरवरी महीने में देखिए कि सरकार का क्या दिशा निर्देश है। तो फरवरी में है कि इसका पहला बिंदु है कि कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार दस फरवरी डी डिवार्मिंग डे का स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से आयोजन। मतलब स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से 10 फरवरी को कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। दूसरा जो है कि सामाजिक दूरी का पालन करते हुए प्रथम एवं द्वितीय सप्ताह में परिषदीय प्रयोगात्मक परीक्षाओं का आयोजन। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को आप जान लीजिए कि ये फरवरी महीने के प्रथम और द्वितीय सप्ताह में आपका प्रैक्टिकल परीक्षा होना है, यह बहुत ज़रूरी है। फिर आप तीसरा देखिए, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार तृतीय एवं चतुर्थ सप्ताह में प्री बोर्ड परीक्षा का आयोजन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि तीसरे और चौथे सप्ताह में आपका प्री बोर्ड की परीक्षा का आयोजन किया जाना है। चौथा बिंदु है, कोविड नाइन्टीन के बचाव, संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार नियोजित साक्षरता का कार्यक्रम का मूल्यांकन एवं तत्संबंधित आख्या का जिला विद्यालय निरीक्षकों को प्रेषण। मतलब यह है कि एक निर्देश है कि जो साक्षरता कार्यक्रम का मूल्यांकन का जो आख्या है वह जिला विद्यालय निरीक्षक को प्रेषित किया जाए। पांचवा जो है कि कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार अट्ठाईस फरवरी अट्ठाईस फरवरी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर विद्यार्थियों को विज्ञान के प्रति आकर्षित करने, विज्ञान के क्षेत्र में नए प्रयोगों के लिए प्रेरित करने, विज्ञान एवं वैज्ञानिक उपलब्धियों के प्रति सजग बनाने तथा लोगों के मन में कायम भ्रांतियों को दूर करने के लिए कार्यक्रमों का ऑनलाइन आयोजन। मतलब यह है कि ये विद्यार्थियों को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर कुछ कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा और एक जागरूकता अभियान भी किया जाएगा। यह भी सब ऑनलाइन ही होगा, एक लाइन में यह समझिए आप। छठवां जो बिंदु है, कक्षा नौ एवं ग्यारह की वार्षिक गृह परीक्षाओं का आयोजन। यह नौ और ग्यारह के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि कक्षा नौ और ग्यारह की जो वार्षिक परीक्षा होगी वह भी फरवरी महीने में ही होगी। सातवां जो है, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार बोर्ड परीक्षा की तैयारी। अब यहाँ बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी करानी है और आठवां जो है कि ऑनलाइन माध्यम से परिषदीय परीक्षा है तो छात्र छात्राओं को प्रवेश पत्र उपलब्ध करवाना है। मतलब अब इसमें अंतिम सप्ताह में जो है कि क्या करना है, ऑनलाइन माध्यम से छात्र छात्राओं को प्रवेश पत्र उपलब्ध करवाना है। अब इसके बाद से आइए मार्च में गवर्नमेंट का क्या दिशा निर्देश है। इसमें पहला बिंदु है कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार 8 मार्च को विश्व महिला दिवस के अवसर पर महिला सशक्तिकरण विषय पर संगोष्ठी का ऑनलाइन आयोजन किया जाना है। मतलब ऑनलाइन रूप में ही विश्व महिला दिवस मनाया जाएगा। दूसरा जो है कि गृह परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन एवं परीक्षा फल तैयार करना। जो गृह परीक्षा होगा अर्थात नौवीं, ग्यारहवीं या नीचे के कक्षाओं में, तो उसके उसका मूल्यांकन करना और परीक्षा फल तैयार करना है। फिर उसके बाद से चौथा जो बिंदु है, नहीं तीसरा बिंदु देखिए, ऑनलाइन माध्यम से छात्रों को गृह परीक्षा के परीक्षा फल का वितरण, मतलब इसी महीने में गृह परीक्षा के परीक्षा फल का वितरण भी दे देना है। और चौथा बिंदु, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार आगामी सत्र के प्रवेश कार्यक्रम की तैयारी, मतलब अगला सत्र जो अप्रैल में शुरू होता है तो उसके लिए भी कुछ प्रवेश कार्य की तैयारी कर देना है मार्च महीने में ही। जो पांचवा बिंदु है वह कार्यालय द्वारा छात्रों की सभी कक्षाओं की परीक्षा फल को छात्र पंजिका में अंकित करवाना, मतलब ये विद्यालय को निर्देशित है कि कार्यालय द्वारा जो भी मतलब बच्चे परीक्षा फल उनका जो आ रहा है, जो पास हो रहे हैं, उनका पंजीकरण भी अंकित करवाना है। और छः को छठा बिंदु है कक्षा दस एवं बारह की बोर्ड परीक्षा का आयोजन, यानी इसी महीने में दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा का आयोजन किया जाना है। तो इस तरह से आपका यह यही सरकारी दिशा निर्देश है, शासन द्वारा जो UP Board के द्वारा दिशा निर्देश जारी हुआ है, पूरा आपका एकेडमिक कैलेंडर जारी हो गया है, किस महीने में क्या क्या पढ़ाना है और कौन कौन सी जयंती मनानी है। तो अब तक आप लोग वीडियो को सुने, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।